हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल दनेश लेवल में आज का वीडियो आप लोगों के लिए खास है क्योंकि आज मैं इस स्रीज का चौथा वीडियो लेके आया हूँ जिसमें मैं जोगरफी, हिस्ट्री और सिविक्स के कोशन मैं लेके आता हूँ तो ज़्यादा समयना लेते हुए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूँ यदि दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक जरू करें और अपनों दोस्तों के साथ सेर भी जरूर करें तो आज का पहला कोशन मैं शुरू करता हूँ पहला कोशन है बांगला देश की संसद का नाम क्या है बांगला देश की संसद का नाम क्या है तो यह है जातिय संसद कौन जातिय संसद और मजलीस किसका है, पिपल कॉंसलिक किसका है, तो यह मैं यहाँ पर इसका डिटेल लिख दिया हूँ मजलीस है, मालदीप का पिपल कॉंसलिक है, मिस्र का और राश्टी एसेमली है, पाकिस्तान एम फ्रांस का तो दोस्तों ये आप याद रखेंगे अब चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर अगला प्रश्ण है question number 2 मानसून का कारण है मानसून का कारण क्या है ये आपको बताना है तो इस प्रश्ण का सही उतर हो जाएगा option number A हवाओं का मौसमी उतकर्मन क्या हवाओं का मौसमी उतकर्मन ये इस प्रश्ण का सही उतर है अब चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर अगला प्रश्ण है question number 3 एल्मूनियम धातू का ask है एल्मूनियम धातू का ask कौन है ये आपको बताना है तो एल्मूनियम धातू का ask है box side यानि option number C इस प्रश्ण का सही उतर है दोस्तों आप हमें sona का ask के बारे में जरूर comment box में बताए sona का ask कौन हुआ है तो अब मैं यहाँ पे options related कुछ जो option में दिया हुआ था उसके details कर देता हूँ जैसे cube right है तामबा का, गेलेना है सिसा का आप हमें comment box में sona का ask के बारे में बताएंगे अब चलते हैं अगले प्रश्ण के ओर अगला प्रश्ण है question number 4 सरिस्का पच्छी बिहार कहां अवस्तित है सरिस्का पच्छी बिहार कहां अवस्तित है यह आपको बताना है तो इस प्रश्ण का सही उत्तर हो जाएगा option number C राजस्थान में राजस्थान में अवस्तित है अब चलते हैं अगले तो इससे कुछ डिटेल है कि हर्याना में जो है वो है सुल्तानपूर जील अभ्यारन और गुजरात में है गिर राश्टी उद्यान और नल सरोवर अभ्यान अभ्यारन नल सरोवर अभ्यारन और मदेपर्देश में है काना किसली राजकिय उद्यान काना किसली राज्य उद्यान अब अगला प्रश्ण है question number 5 ACS का सम्बंध किस से है तो ACS का सम्बंध है cricket से ACS series जो होता है वो cricket से related है इसलिए इस प्रश्ण का सह उतर हो जागा cricket अब चलते हैं अगले प्रश्ण की हो रहा है अगला प्रश्ण है question number 6 मकड़ी अने कीटों से भिन है क्योंकि इसकी होती है क्या होती है यह आपको बताना है कितने टांग होती है यह बताना है अनमकडियों से मतलब कीटों से भिन होती है क्यों तो इसके कितने टांग होते है तो इस प्रश्ण का सह उतर हो जागा option number 8 8 टांगे होती है इसलिए वो अनकीटों से भिन होती है अब इससे related कुछ बाते हैं यहापे मैंने लिखा है यह और्थोपॉंडा में आते हैं मकड़ी और्थोपॉंडा के अंतरगत आते हैं और समानता कीटों के 6 टांग होती है कीटों के 6 टांग होते है और मकड़ी की 8 टांग होती है यह आप याद रखेंगे अब चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर अगला प्रशन है question number 7 जोहार योजना किस राज में शुरू की गई है तो जोहार योजना जारखंड में शुरू की गई थी तो यह इस प्रशन का सही उतर हो जागा option number B अब चलते हैं अगले प्रशन की ओर अगला प्रशन है question number 8 हरारे किस देश की राजधानी है हरारे किस देश की राजधानी है तो इस प्रशन का सही उतर हो जागा option number D जिंबावे की जिंबावे की राजधानी हरारे है और आप हमें comment box में तंजानिया की राजधानी का नाम बताएंगे तंजानिया की, अब चलते हैं अगले प्रश्ण के ओर, अगला प्रश्ण है question number 9, समिधान की किस धारा में सरवच न्याले के न्याइधिस पर महावयोग का प्रवधान है, तो धारा है 124, 124 के तहट सरवच न्याले के न्याइधिस पर महावयोग लगाया जा सकता है, और इस से related कुछ fact हैं, जो की option में मैंने लिखा है, जैसे 186, 111, यह सब, तो अनुछेद 124, अनुछेद 124 के तहट सरवच न्याले का गठन किया जाता है, ठीक, और अनुछेद 214, उच न्याले का गठन, राज में, उच न्याले का गठन होगा राज में, यह 214 के तहट है, और अनुछेद 86 के तहट, इसके तहट राश्टपती संसत को संबोधित करता है, राश्टपती संसत को संबोधित करेगा, अनुछेद 86 के तहट, और अनुछेद 111, जो की बिट्टो पावर है, राश्टपती के द्वारा, ठीक, अब चलते हैं, अगले प्रश्न की ओर, अगल कितना तीहत्तर इसी में और गोपाल किसनकोखले के दोरा भारतिय समाज सेवक संगी। महादेव गोविंद रनाडे दोरा कि गई थी। यह सब बातें आप याद रखेंगे।- आपके एकजामके लिए हैवा है, अगला सबांग्य 15, मुहम्मद बिन तुलक के द्वारा अपनाया गया सांकेतिक मुद्रा पैसा मुद्रा सांकेतिक मुद्रा किस धातु का बना हुआ था तो यह बना हुआ था पितल और तांबा का इसका पितल और तांबा का और इसे related कुछ बाते हैं कि मुहम्मद बिन तूलक के द्वारा चलाया गया यह सांकेतिक मुद्रा चांदी के रुपिये टाका के बरावर थी यह आप बातें याद रखेंगे अब चलते हैं अगले प्रशन की ओर अगला प्रशन है question number 12 निमलिखित में से किस अधिवेशन में राष्टिय कॉंगरेस के नरम एवम गरम दलों का पुना बिले हो गया निमलिखित में से किस अधिवेशन में राष्टिय कॉंगरेस के नरम एवम गरम दलों का पुना बिले हो गया तो इस प्रशन का सही उतर हो जाएगा option number C कि लखनो में जो अधिवेजन हुआ था 1916 में उसमें बिले हो गया था यह आप याद रखेंगे और इसे रिलेटेट कुछ बाते हैं प्योंकि मैंने यहां लिखी है कॉंग्रेस में पहली बार अलगाओ हुआ था सन 1907 इसवी में यह बहुत बार कोश्चन पुछा जाता दोस कि कॉंग्रेस में पहली बार अलगाओ जो हुआ था जो अलग हुए थे वह कब हुए थे तो सन 1907 इसवी में सूरत आधिवेशन में कॉनसे आधिवेशन सूरत आधिवेशन के तहत हुआ था और उस समय कॉंग्रेस के जो अध्यच थे वे थे रास बिहारी बोस जी यह सब आधिया रखेंगे एकजाम के लिए काफी हेलफूल है आपके लिए और नोट भी करते चलेंगे अगला प्रशन है कोश्चन नंबर 13 नागा अर्जुन सागरबांद किस नदी पर बनाए गया है तो नागा अर्जुन सागरबांद देखिए यहां पर ऑप्सन में देखिए आंध्र परदिश में नागा नागा आर्जुन सागरबांद ठीक अब चलते हैं अगले प्रशन की ओर उससे पहले यहां पर थोड़ा मैंने डिटे लिखा था वह क्या कि जैकड़ावारी प्रयोजना जो की गुदावरी नदी पर है महराष्ट में यह याद रखेंगे बह चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर अगला प्रस्ण है कोस्चन नमबर 14 तोरा बोरा की पहाड़ियां कहां इस्तित हैं तोरा बोरा की पहाड़ी कहां इस्तित है तो इस प्रश्ण का सही उतर हो जाएगा ऑप्सण नमबर 2 पाकिस्तान में अफगनिस्तान में इस्तित है और अब चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर अगला प्रश्ण है कोस्चन नमबर 15 गोल्डन पैन ओफ फ्रिडम पुरुसका किस्से संबंदित है यह सब कोशन बहुत ही हैं कम लोग जानते होंगे दोस्तों इसलिए आप जरूर इस प्रस्ण का एंसर याद कर लेंगे या आपको आता है तो हमें जरूर एंसर देते चलेंगे तो इस प्रस्ण का सही उतर हो जागा और इसे से रिलेटड कुछ बाते यहां पर मैंने लिकिए प्रोस्कार के चेतर में दिया जाता है वह जलते हैं अगले प्रस्ण के ऊरूर अगला प्र surely और से निमलिखित राजियों में से किस को लाब मिलता है किसको लाब मिलता है यह आपको बताना है तो इस प्रशन का सहे उतर हो जाएगा option number D उप्युक्त सभी राजियों को गुजरात महराष्ट राजस्थान और मद्य परदेश इन सभी राजियों को लाब पहुंचता है इसलिए इस प्रश्ण का सही उतर हो जाएगा उप्यूत सभी राजियों को अब चलते हैं अगले प्रश्ण की ओर अगला प्रश्ण है question number 17 इंद्र धनुसे इंद्र धनुसी ये क्रांती किसे संबंदित है तो किसे संबंदित है ये हरित क्रांती से भी संबंदित है स्वेत क्रांती से भी संबंदित है और निली क्रांती से भी संबंदित है यानि इस प्रश्ण का सही उतर हो जाएगा option number D ये सभी इस प्रश्ण का सही उतर हो जाएगा अब चलते हैं अगले प्रश्ण के उर अगला प्रश्ण है question number 18 बार्दोली सत्यागरा का नेत्रित किस ने किया था तो बार्दोली सत्यागरा का नेत्रित सरदार बलनम भाई पटेल जी ने किये थे यानि इस प्रश्ण का से उतर हो जागा option number A और इस प्रश्ण से related कुछ बा प्रश्ण के कारण ही गुजरात की महिलाओं के द्वारा सरदार बलनम भाई पटेल को सरदार की उपादी दी गई थी अब चलते हैं अगले प्रश्ण की वोल अगला प्रश्ण है question number 19 कोईले के निमलिखीत प्रकारों में से किस एक में से सेस प्रकार किया पेच्छा अधि अधिक प्रतिसत कारवन का अंस है इसमें ज्यादा कारवन का अंस है यह आपको बताना है कोईले के निमलिखीत प्रकारों में से किस एक में सेस प्रकारों की अपेच्छा अधिक प्रतिसत कारवन का अंस है तो इस प्रश्ण का सही उतर हो जाएगा option number D एंध्रासाइट में सरवाधिक कारवन की परतिसत महात्रा है कितना है यहां पर मैंने लिख दिया है 80-90 परतिसत अब चलते हैं अगले प्रश्ण की और अगला प्रश्ण है question number 20 सूरी के परिता एक परिकरमा के लिए निम्लिखित में से कौन सा ग्रह अधिक्तम समय लेता है यहां निम्लिखित में से बोला गया है तो दिया हुआ option प्रित्वी बिहस्पती मंगल और प्लिहा तो इस प्रश्ण का सही उतर हो जाएगा option number B बिहस्प बिहस्पती ग्रह जो है निम्लिखित ग्रहों में से सरवाधिक समय लेगा और इसे related कुछ बाते मैंने यहां पर लिखी है कि बिहस्पती ग्रह जो है वह 11.9 वर्स में सूरी का एक परिकरमा करता है यानि लगबग 12 वर्स में लगबग 12 वर्स में 11.9 और सबसे कम समय में जो 65 वर्स यह सब बातें आप याद रखेंगे अब चलते हैं अगले प्रस्ण की और अगला प्रस्ण है question number 21 गुप्त कालीन हिंदू धर्म को के दो प्रमुक देवता हैं गुप्त कालीन हिंदू धर्म के दो प्रमुक देवता कौन-कौन है तुवे हैं स्यूजी और विष्ण जायगा अब चलते हैं अगले प्रस्ण की और अगला प्रस्ण है question number 22 गुप्तन का स्ची वाले भवन धर्मुक दो इस वाला विडिन के नाम से जाना जाता है 또 इस प्रस्ण का स्ची वूप्यू धर्मुक दो और तौंब प्रदान की गई है तो यह 22 भाशाओं को मानिता प्राप्त की गई है वह कौन-कौन तो यहां पर मैंने लिखा है यह जो बाकी भाशाओं को जोड़ा गया था वह मुली समिधान में पहले 14 भाँसा थी, कितनी थी 14 भाँसा हैं, प्रन्तु 21 समिधान संसोधन जो की 1967 के तहत हुआ था, उसमें आठवी अनुसुची में सिंधी तथा 11 समिधान संसोधन, 1992 के तहत मनिपूर, कोकनी, निपाली, तथा 92 समिधान संसोधन, जो की 2003 के तहत, बोडो, डोकरी, मैथली, संताली भाँसा को जोड़ा गया था, पहले 14 भाँसा थी, और उसके बाद 8 भाँसाओं को जोड़ा गया, यानि टोटल 22 भाँसाओं को मानिता प्राप्त है, अब चलत प्रशन का सही उत्र हो जाएगा, अप्सन नमबर C, लॉड केनिन, कौन थे हैं, लॉड केनिन, अब चलते हैं, अगले प्रशन की और, अगला प्रशन है, कोश्चन नमबर 25, भारत के राष्टे पच्छी मोर को कब इमानिता प्राप्त की गई है, यह आपको बताना है, तो इस प्रशन का सही उत्र हो जाएगा, अप्सन नमबर D, 1952 में, तो दोस्तों, इस वीडियो के टोटल मैंने 25 कोशन बता दिये हैं, जो की काफी important थे, और इसे related जो भी fact मैंने लिखाए हैं, वो आप जरूर एक बार note में लिख के याद कर लें, क्योंकि आपके exam के लिए बह अली वीडियो में तब तक के लिए जैहिन हुआ अंदे मातरम